नमस्कार मैं हूँ संगीता राय, पुर्वांचल एक्स्प्रेस न्यूस के इस विब पोर्टल पे आपका स्वागत है आईए देखते हैं हमारे समवादाता, राम सकल यादो किये विशेश रिपोर्ट आजमगर्ज जिलेक के जियनपूर कोत्वाली छेतर के केसवपूर जंगल के समीत गुरुवार की राज पुलिस और बदमासों के बीच हुई मुर्भेड में शातिर बदमास रफीक घायल हो गया जबकि उसका एक साति पुलिस के हते चड़ गया, मुर्भेड इसतल से एक बोलेनोकार असलाहा एवंगरंगतारी में वसूले गय कुछ रुपे बरामत किये गये बीते पांच जुन को देवगाव कोत्वाली छेत्र के लववा खुर्द गाउनेवासी सागर सेनी अपनी भावी के साथ बाइक से जियनपूर कोत्वाली के देवा पार्ग राम इस्तित अपने नणिफाल जा रहा था धीर हरा गाउं के पास बाइक सावर बदमासों ने देवर भावी को रोक लिया बदमासों ने सागर के पास मौझूर 95 रुपे लेने के बाद उसके मोबाइल एप से अपने बैंक खाते में 34,000 रुपे ट्रांसपर करा लिया इस दरन बदमासों ने पीडित बख्ष को गाली वर धमकी देकर रंगदारी वसुलते हुए अपने मोबाइल फोन से वीडियो भी बनाए पीडि सागर ने इस मामले में बीते 19 जुन को जियनफुर कोतवाली में तहरीर दी पुलिस ने इस मामले में पीडितो द्वारा आरोपित किये गए दोहर हारा गाउ निवासी मुहमस सुहेल खान वो एक अग्याद बदमास के खिलाब मुकदमा दर्श किया पुलिस इस घटना की वेशना कर रही थी जो गुरुवार की रात सुषना मिली की वीते 5 जुन को देवर भावी से रंगदारी वसूलते समय वीडियो बनाने वाले दोनों बदमास बलेनो कार से सवार होकर बंकट बाजार से जियनफुर की ओर आने वाले हैं लेकिन आगे रास्ता खराब देख वहां सवार दो बनास पीछे लगे पुलिस टीम पर फारिंग करते हुए पैदल भाव में लगे पुलिस वारा आत्मरक्षाफ की गई जबावी कारवाही में एक बनास के पैर में गोली लगे और वा लुठक गया पुलिस ने उसे काबो में करते हुए उसके साथी बनास को भी अपनी गिरफ्ट में ले लिया घाल बनास की पैचान गैंगस्तर रफीक मिवासी धोरहारा थाना जियनपूर ततदूसे की पैचान कौसर अहमद विवासी ग्राम जैराशपूर थाना विलेरिया गंच की रूप में हुई है उनके कब जिसे एक तमंचा एक जिन्दा वा एक खोखा कार्तूस 315 बोर्ड नकर रंगदारी से बसुली गई रखम के साथ चार हजार रुपे बलेनों कार पर मुबाइल पून बरामत किये गए हैं पकड़े के बद मासों ने देवर भावी के साथ भी गटना का जुरून कबूला और सेस रखम उन्होंने बकरीत तेवार पर खर्च कर दी हैं घैल रफिक को जिले स्पताले भरती कराये गया है उसके खिलाब जिले में वीभी ने थाना में दर्जन भर संगीन मामे दर्जन कल दिनांग 20 जून 2024 को थाना जीयनपुर की पुलिस द्वारा पूर से दर्ज मुकदमा रंगदारी का मुकदमे में एक बेक्ती को और उसके साथी को पुलिस वुद्पिड़ पर ग्रस्तार कर लिया गया है दरसल पांच जून 2024 को थाना जीयनपुर पर एक बेक्ती ने आकर लिखे तरीव दी जिसमें बताया कि वे अपनी भावी के साथ घर जा रहा था जिसी रास्ते में एक दो अग्याद बेक्तियों द्वारा मुर्साइकल पर सबार होकर उनसे रास्ता रोका गया और उनसे रंगदारी बसूल की गई जिस लिखे तरीव पर ठाना जीयनपुर पर मुकदमा पंजिगत किया गया विविशना की क्रम में कल दिनांग 20 जून 24 को यह सूचना प्राप्त हुई कि इस मुकदमे में अभ्यूक्त भागने की फिराग में है जिस पर निवनसार पुलिस दौरा पधकाल गेराववंदी की गई मौकिवर कोऊंचकर और गेराववंदी को देखकर अभ्यूक्तों ने पुलिस पर फायरिंग की जिसकी अब जिसका नाम रफीक पुत्र यूनिश है, जिसके उपर पूर से दो दर्जन मुकदमे दर्ज हैं, के पैर में गोली लग गई है, तता उसके साथी को से रहमत को ग्रफतार कर लिया गया है, इन पर ततकाल परात्मे को उप्चार किया गया और जिलास्टाद में वर्थी कराया जिसके पश्यात उनके पुरुत मुकदमा दर्च कर, उनको माननी नियाले सरिमान परात कर जेल बेजा जा रहा है। अगर आपको हमारी खबर पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक, सबस्क्राइब और शेयर जरूर करिए।